Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं कंपेयर करने वाला हूँ Boult Audio X1 Air versus pTron Tangent Plus neckband. Comparison में हम देखेंगे माइक की quality, sound quality, overall build quality, जो कि साइड बाय साइड कंपेयर करूंगा, तो जिससे कि आपको डिज़ाइन को समझने में और भी इजी पड़ेगा। और लास्ट में हम बैटरी लाइफ की बात करेंगे। तो सबसे पहला डिफरेंट ये है कि हमारे पैट्रॉन वाले के राइट साइड में बटन दिए गए और बोल्ट वाले के लेफ्ट साइड में बटन दिए गए। तो जब आप नेक में डालोगे तो राइट साइड वाले हैंड से आपका पैट्रॉन वाला जो कि वॉल्यूम कम ज़्यादा होएगा और बोल्ट वाले के अंदर आपका लेफ्ट साइड वाले हैंड से वॉल्यूम कम ज़्यादा होएगा। तो ये चीज़ सबसे पहला डिफरेंट है। दूसरा, मैं आपको साइड बाय साइड पूरी डिज़ाइन शो कर देता हूँ, तो मैं लेफ्ट और राइट शो कर रहा हूँ। तो बोल्ट वाले का कुछ इस टाइप का डिज़ाइन है, इधर कुछ इस टाइप के आपको वॉल्यूम के और पावर का बटन दिया गया और पैटर्न वाले के अंदर के साइड में आपको कुछ इस टाइप का वॉल्यूम का पावर का बटन दिया गया है। पैटर्न वाले के अंदर एक एडवांटेज आपको सी टाइप सपोर्ट देखने को मिलता है, आपका मोबाइल भी सी टाइप चार्जर के थ्रू चार्ज होता है, तो आपको दो केबल कैरी करने की जरूरत नहीं। बोल्ट वाले के अंदर आपको माइक्रो यूएसबी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। पावर ऑन करके भी शो कर देता हूँ। तो जब आप पावर ऑन करोगे कुछ इस टाइप की लाइट इंडिकेट करेगी, रेड और ब्लू। क्वालिटी की बात करें दोनों हमारे प्लास्टिक क्वालिटी, प्लास्टिक क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, ये प्राइस रेंज में दी गई तो लॉन्ग टाइम तक आपका चल जाएगा। स्ट्रैप की क्वालिटी की बात करें तो बोल्ट वाले का स्ट्रैप थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी है, सिलिकॉन मटेरियल से बना हुआ, स्लिप भी नहीं होएगा, थोड़ा सा रबड़ भी आपको देखने को मिलेगा नेक में पहनोगे। पैटर्न वाला का भी अच्छा क्वालिटी है, आपका प्लास्टिक मटीरियल से बना हुआ, पूरा पतला है और ये वाला थोड़ा सा ज़्यादा है। वायर की क्वालिटी में थोड़ा सा डिफरेंट है, पैटर्न वाला थोड़ा सा अच्छा वायर क्वालिटी है एज कंपेयर टू बोल्ट वाले से, तो ज़्यादा कुछ डिफरेंट देखने को नहीं मिलेगा, बस थिकनेस में थोड़ा सा आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा। ईयरफोन की क्वालिटी की बात करें तो दोनों के अंदर मैग्नेट दिया हुआ है। मैग्नेट की क्वालिटी में जो कि है ना, बोल्ट वाला थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेट है एज कंपेयर टू पैट्रॉन वाले से। पैट्रॉन वाले के अंदर सपोर्टर भी दिया हुआ है, बोल्ट वाले के अंदर कोई भी सपोर्टर नहीं। ऊपर से आपको दोनों कर्व देखने को मिल जाते हैं, तो थोड़े से टर्न है अंदर के साइड में, तो इसलिए हमारे ईयर में फिट हो जाते हैं, तो कंफर्टेबल ईयर के लिए। तो अब बात करते हैं माइक क्वालिटी के बारे में। अब आप जो रिकॉर्डिंग सुनने वाले हो वो मैंने बोल्ट के माइक से रिकॉर्ड की हुई है।
आप जो रिकॉर्डिंग है सुन रहे हो ये मैं Boult Audio X1 Air से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। कुछ इस टाइप की इसकी माइक क्वालिटी, इतना बैकग्राउंड का नॉइस रिमूव होएगा और इतनी क्लियर वॉइस सामने वाले बंदे के पास में जाएगी जब भी आप कॉल पे बात करोगे।
तो आई होप आपको अंदाजा होगा कुछ इस टाइप की माइक की क्वालिटी बोल्ट की। अब आप जो रिकॉर्डिंग सुनने वाले हो वो मैंने पैट्रॉन के माइक से रिकॉर्ड की हुई है।
तो आप ये जो रिकॉर्डिंग सुन रहे हो ये मैं pTron Tangent Plus V2 से रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो कुछ इस टाइप की आपको इसके माइक क्वालिटी देखने को मिलेगी जब भी आप किसी से कॉल पे बात करोगे, इतना बैकग्राउंड का नॉइस रिमूव होएगा और इतना क्लियर वॉइस सामने वाले बंदे के पास में जाएगा।
तो आई होप आपको अंदाजा हो गया कुछ इस टाइप का आपको माइक क्वालिटी देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आता है हमारा म्यूजिक क्वालिटी। तो म्यूजिक क्वालिटी के अंदर थोड़ा सा डिफरेंट है। बोल्ट वाले के अंदर आपको थोड़ी सी बेहतरीन क्वालिटी देखने को मिल जाएगी, म्यूजिक की क्वालिटी होगी, बेस की क्वालिटी होगी एज कंपेयर टू पैटर्न वाले से टेन से लेके फाइव परसेंट का डिफरेंट है। जब आप फुल वॉल्यूम में सुनोगे तभी आके आपको डिफरेंट पता चलेगा, नहीं तो बाकी आप sixty percent seventy percent volume में आपको इतना डिफरेंट नहीं पता चलेगा। अब बैटरी लाइफ में आपको बहुत ही डिफरेंट देखने को मिल जाएगा। बोल्ट वाले के अंदर आपको टेन आवर की बैटरी लाइफ दी गई है और जैसे कि मैंने इसे यूज़ किया, लास्ट वन वीक से यूज़ करो तो सेवन से एट आवर बैटरी लाइफ देखने को मिल जाती है। उसके बाद में इसकी पूरी बैटरी डाउन हो जाती है। और पैटर्न वाले के बॉक्स में मेंशन है एटीन आवर की बैटरी लाइफ पर मैंने इसे यूज़ किया, आपको फिफ्टीन से सिक्सटीन आवर तक बैटरी लाइफ देखने को मिल जाती है। उसके बाद में इसकी भी पूरी बैटरी डाउन हो जाती है। और कोई भी आप नेकबैंड परचेस कर लीजिए थ्री थाउजेंड के नीचे का, जितना भी आपको बैटरी लाइफ बताते हैं फिफ्टीन ट्वेंटी परसेंट आपको कम ही देखने को मिलेगा। दोनों को चार्जिंग का टाइम आपको वन आवर लग जाता है। मैं कोई भी फाइव वोल्ट के चार्जर से चार्ज करता हूँ और कोई भी आप नेकबैंड परचेस करो उसको फाइव वोल्ट के चार्जर से ही चार्ज करो, जब तक बॉक्स के ऊपर मेंशन ना हो कि कितने वोल्ट के फास्ट चार्जर से चार्ज करना है।
काफ़ी लोग के डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फास्ट चार्जर होते हैं, थर्टी फाइव वोट का होता है, एटीन वोट का होता है, सिक्सटी फाइव वोट का होता है, तो इससे आप चार्ज मत कीजिए, आपको बैटरी पे अफेक्ट पड़ेगा। तो दोनों one hour twenty minute one hour के करीब हमारे कंप्लीट चार्ज हो जाते हैं। फंक्शनैलिटी की बात करें दोनों के अंदर पूरा सेम फंक्शनैलिटी है। पावर के बटन से आपका कॉल अटेंड और कट होगा, लॉन्ग प्रेस करने पे आपका पावर ऑन और ऑफ होएगा। ऑलरेडी फोन के साथ में कनेक्ट है, यूज़ वगैरह कर रहे हो, दो सेकंड तक लॉन्ग प्रेस करोगे तो गूगल असिस्टेंट वगैरह वेकअप हो जाएगी। और वॉल्यूम के बटन से वॉल्यूम कम ज़्यादा होगा, लॉन्ग प्रेस करके रखोगे तो प्रीवियस और नेक्स्ट ट्रैक की ओर मूव होएगा जब आप माइनस और प्लस पे प्रेस करोगे तो। तो दोनों नेकबैंड के बारे में मैंने सभी चीज़ डिटेल में बता दी है, कुछ भी चीज़ मैं भूल गया तो आप उसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो ये पैटर्न वाला मैंने परचेस किया था सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अमेजन पे, डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ही eight ninety nine, nine ninety का सेल करा है। जो सेलर से मैंने परचेस किया उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बोल्ट वाला मैंने एट नाइन्टी नाइन का परचेस किया था, तो इसके भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर को nine ninety nine, ten ninety nine का सेल करा है। तो जो सेलर से मैंने परचेस किया उसके लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए, आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, तो वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, इसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.